Hello dear students, welcome to polytechnic Pathshala. पिछले वीडियो में हमने जो है polytropic process को पढ़ा था। हमने बताया था कि आपका एक प्रोसेस छूट गया है जो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस, जिसे हम लोग हिंदी में समदाबी प्रक्रम के नाम से जानते हैं, या इसका एक नाम और है आइसोबैरिक प्रोसेस। तो होता क्या है, वह प्रोसेस जिस दौरान वर्किंग मीडियम का प्रेशर कांस्टेंट होता है उसे हम लोग जो है कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस कहते हैं। मतलब ऐसा प्रोसेस जिस दौरान वर्किंग मीडियम का दाब स्थिर रहता है उसे स्थिर दाब प्रक्रम कहते हैं। तो अगर हम लोग बात करें इसके लिए, अगर हम लोग पीवी और ts diagram की बात करें तो इसके लिए पीवी डायग्राम बनाना आसान है। क्यों? क्योंकि इसमें दाब का मान क्या है, कांस्टेंट। तो इसमें पीवी डायग्राम पे ये कांस्टेंट प्रेशर लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्राप्त हो रही है, यहाँ पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है आपका। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका पी कांस्टेंट है, पॉइंट वन पे जो वॉल्यूम है ये वी वन है और पॉइंट टू पे जो वॉल्यूम है ये वी टू है। तो पीवी पे आपको कांस्टेंट प्रेशर वाली लाइन ड्रा करना आसान है, टीएस पे आपको याद करना पड़ेगा, मतलब प्रैक्टिस करके याद करना पड़ेगा। टीएस पे ऐसे बनेगा, ये पॉइंट वन हो गया, ये पॉइंट टू हो गया, वन पे टेम्परेचर टी वन है, टू पे टेम्परेचर टी टू है, वन पे जो है entropy एस वन है, टू पे entropy आपकी एस टू है। क्लियर? ये आपको टीएस याद करना पड़ेगा। जैसे isochoric process में पीवी आसान है, आइसोबैरिक प्रोसेस में पीवी बनाना तुरंत आसान है, आइसोथर्मल में आपका जो है टीएस आसान है, आपका रिवर्सिबल एडियाबैटिक में आइसेंट्रोपिक में आपका टीएस आसान है। बात समझ रहे हैं? तो अगर हम लोग वन से टू की बात करें तो वन से टू जाने पे ही entropy बढ़ रही है, यानी कि वन से टू में हीट ऐड हो रहा है, पर यहाँ पे वन से टू जाने में वॉल्यूम आपका बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हीट एडिशन प्रोसेस इससे बोल सकते हैं और इससे एक्सपेंशन प्रोसेस बोल सकते हैं। तो प्रोसेस वन से दो हो गया isobaric expansion process और isochoric heat addition process. ऐसे ही ऐसे ही अगर ऐसे ही अगर हम लोग दो से एक की बात करें तो दो से एक को आइसोबैरिक कंप्रेशन प्रोसेस बोल सकते हैं या आइसोबैरिक हीट रिजेक्शन प्रोसेस बोल सकते हैं, क्योंकि दो से एक के दौरान आपकी उष्मा क्या हो रही है, सॉरी entropy घट रही है। तो entropy वह गुण होता है जो उष्मा देने पे बढ़ता है और उष्मा लेने पे एक तरीके से क्या होता है, घटता है entropy. Pvt relation क्या हो गया, P one V one upon T one से P one V one upon T one बराबर P V two P two V two upon T two से क्या होगा, पी कांस्टेंट है चूंकि, तो पी वन से पी टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा वी वन बटे टी वन बराबर वी टू बटे टी टू। तो ये आपका क्या हो गया, पी वी टी आपका रिलेशन हो गया।
आगे बात करें वर्क ट्रांसफर क्या होगा, वर्क ट्रांसफर डेल डब्ल्यू का फार्मूला क्या होता है, पी डी वी आपका होता है। तो वन से टू डेल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, वन से टू पी डी वी, तो यहाँ पे वन से two P V two minus V one, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है, वन से टू पी डी वी है, तो यहाँ पे क्या प्रेशर चूंकि कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा, प्रेशर बाहर आ जाएगा, वन से टू, एक तरीके से यहाँ वन बचेगा डी वी, यहाँ पे क्या हो जाएगा पी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वी, वन से टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पी, ये क्या हो जाएगा V two minus V one, तो वही लिखा गया P V two minus V one लिखा गया। चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या होगा, डी यू बराबर क्या होता है M C V D T, ये सभी प्रोसेस के लिए आपका होता है, एम सी वी डी टी हो जाएगा। हीट ट्रांसफर आपका क्या होगा, डेल क्यू बराबर D U plus del W, तो डेल क्यू बराबर D U plus del W, तो क्यू वन से टू हो जाएगा M C V D T plus P V two minus V one, और M C V D T plus P V बराबर होता है एम आर टी, तो M R T two minus T one हो जाएगा यहाँ पे, तो M C V D T plus M C, यहाँ पे आर बराबर क्या होता है C P minus C V, और फिर यहाँ पे डी टी लिख दिया गया है, तो M C P minus C V into D T. इसको और आगे सॉल्व करेंगे, इसको और आगे सॉल्व करेंगे तो M C V D T plus M C P D T minus M C V D T, इससे ये हो गया कैंसिल, तो डेल क्यू बराबर हो गया M C P D T, और enthalpy D H B M C P D T हो जाएगा। तो एग्जाम में पूछता है कंपटीशन वाले एग्जाम में किस प्रोसेस के लिए, किस प्रोसेस के लिए heat transfer change in enthalpy के बराबर होता है, तो किसके लिए होता है, आइसोबैरिक प्रोसेस के लिए आपका होता है। अब बात करेंगे चेंज इन entropy की बात करें, डीएस बराबर डेल क्यू बाई टी, तो डीएस बराबर डेल क्यू बाई टी, तो एम सी पी डी टी बटे टी, तो यहाँ पे पे एम सी पी कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, एक बटे टी का क्या होगा एल एन टी होगा, और ये लिमिट लगाएंगे वन से टू, तो L N T two minus L N T one, और L N T two minus L N T one क्या हो जाएगा L N T two upon T one, तो यहाँ से आ जाएगा S two minus S one बराबर M C P L N T two upon T one. इसके पहले के प्रोसेस में अगर आप पॉलीट्रॉपिक हो गया, आइसोथर्मल हो गया, रिवर्सिबल एडियाबैटिक या आइसेंट्रॉपिक हो गया, अगर उसमें डिराइव किए होंगे सारे एक्सप्रेशन सेल्फ से किए होंगे, तो ये सब बहुत आसान आपको देखने को लगेगा। अब आगे बात करें, ये सब आसान देखने को लगेगा। अब आगे देखें अगर, अब आगे अगर देखें, अगला हमारा है हाइपरबोलिक प्रोसेस। अगला हमारा क्या है, अगला हमारा है हाइपरबोलिक प्रोसेस। तो हाइपरबोलिक प्रोसेस हमारा होता क्या है, अगर हम लोग बात करें कि हमारा हाइपरबोलिक प्रोसेस क्या होता है, तो इस प्रोसेस में, तो इस प्रोसेस में होता क्या है, इस प्रोसेस में किसी गैस को गर्म करके इस प्रकार एक्सपेंड किया जाता है, किसी भी गैस को गर्म करके इस प्रकार से एक्सपेंड करते हैं कि दाब व आयतन का गुणनफल स्थिर रहे। मतलब किसी गैस को इस प्रकार से, जैसे मान लीजिए किसी बर्तन में, किसी बर्तन में कोई गैस भरा हुआ है, किसी गैस भरा हुआ है, मान लीजिए इसका प्रेशर कुछ है और इसके अंदर का वॉल्यूम कुछ है, तो अब इसको हीट देंगे, इसको क्या करेंगे, इसको हीट देंगे, इसको देंगे हीट, और हीट देंगे और ये इस प्रकार से एक्सपेंड करेगा, ये इस प्रकार से एक्सपेंड करेगा कि जो पहले P और V था वही P और V अब बाद में भी रहे, यानी कि PV क्या रहे, कांस्टेंट रहे। तो इस प्रोसेस में किसी गैस को गर्म इस प्रकार से गर्म करके इस प्रकार से विस्तारित करते हैं कि इस दौरान दाब व आयतन का गुणनफल हमेशा क्या रहे, निश्चित रहे। अब चित्र में दिखाया गया हाइपरबोलिक प्रोसेस के लिए आपका पीवी डायग्राम आपको दिखाया गया है हाइपरबोलिक प्रोसेस के लिए। तो इस दौरान क्या होता है, इस दौरान जो आपका पीवी बराबर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। हाइपरबोलिक प्रोसेस के दौरान क्या होता है, पीवी बराबर कांस्टेंट होता है। तो चित्र में प्रोसेस एक से दो एक हाइपरबोलिक प्रोसेस है। चित्र में एक से दो जो क्या है, हाइपरबोलिक प्रोसेस है। यह प्रोसेस बॉयल्स लॉ द्वारा संचालित होता है। बॉयल्स लॉ के लिए क्या इक्वेशन आता है निकल के, पीवी बराबर कांस्टेंट। तो ये प्रोसेस जो होता है बॉयल्स लॉ द्वारा संचालित होता है और इसका व्यवहारिक अनुप्रयोग जो है आइसोथर्मल प्रोसेस ही है। इसका जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है वो क्या है, आइसोथर्मल प्रोसेस है। इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, आइसोथर्मल प्रोसेस आपका है। आगे बात करें, आगे बात करें, अगला आपका है थ्रॉटलिंग प्रोसेस या अवरुद्ध प्रक्रम। तो थ्रॉटलिंग प्रोसेस या अवरुद्ध प्रक्रम क्या होता है कि वह प्रोसेस जिसमें न तो उष्मा प्रदान की जाती है और न ही उष्मा निष्कासित होती है। मतलब किसी सिस्टम से न तो बाहर से अंदर उष्मा दी जाएगी, न तो उसमें से उष्मा ली जाएगी, न तो बाहर से उष्मा दी जाएगी, न तो उष्मा ली जाएगी। उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, थ्रॉटलिंग प्रोसेस कहते हैं। ऐसा प्रोसेस जिसमें न तो बाहर से उष्मा दी जाती है न तो उसमें से उष्मा ली जाती है, उसे क्या कहते हैं, थ्रॉटलिंग प्रोसेस कहते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य फ्लूइड के दाब को कम करना होता है। इसका मेन पर्पज जो होता है इस प्रोसेस का, वो फ्लूइड के प्रेशर को कम करना होता है। फ्लूइड के प्रेशर को क्या करना रहता है, कम करना रहता है। इसका कमर्शियल, इसका यूज बहुत ज्यादा होता है, जैसे flow through a partially opened valve, जैसे थ्रॉटल वाल्व का यूज करते हैं। मतलब रेफ्रिजरेटर में या एयर कंडीशनर में जो हमारा साइकिल होता है उसमें हम लोग थ्रॉटल वाल्व का यूज करते हैं या कैपिलरी ट्यूब का यूज करते हैं। कैपिलरी ट्यूब बहुत माइन्यूट ओपनिंग वाला एक पाइप होता है, बहुत कम डाया वाला पाइप होता है, चाहे तो उसका यूज करते हैं या हम लोग थ्रॉटल वाल्व का यूज करते हैं। तो ये कुछ थ्रॉटल वाल्व का एक फिगर दिखाया गया है, क्लियर है। तो जो है इसका यूज कहाँ होता है, flow through a partially opened valve, मतलब जो आंशिक रूप से खुले हुए वाल्व में, जैसे कि रेफ्रिजरेटर में और एसी में होता है, बहुत कम स्पेस होता है जिसमें से आपका फ्लूइड क्या करता है, प्रवेश करता है। जैसे यहाँ पे प्रेशर, कहने का मतलब कि जब इस वाल्व में आपका कोई फ्लूइड एंटर करता है तो प्रेशर क्या करता है, बहुत गिर जाता है। प्रेशर बहुत क्या होता है, गिर जाता है। आप लोग जब आरएसी पढ़ेंगे तो वहां पे थ्रॉटल वाल्व का फंक्शन डिटेल में समझाया जाएगा। किस सब्जेक्ट में, आरएसी में, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में आपका जो कि फोर्थ सेमेस्टर में आप लोग पढ़ेंगे। ऐसे ही flow through a very small opening, deodorant में, डिओड्रेंट जो आप लोग डियो यूज करते हैं ना, डियो स्प्रे करते हैं, उसमें जो ओपनिंग होता है वो भी बहुत क्या होता है, बहुत ही स्मॉल ओपनिंग होता है। तो वो भी क्या है आपका थ्रॉटलिंग प्रोसेस वहां पे भी आपका होता है। वहां पे भी क्या होता है आपका थ्रॉटलिंग प्रोसेस में होता है। थ्रॉटलिंग प्रोसेस में होता है कि आप बहुत कम, बहुत कम प्रेशर बहुत डाउन हो जाता है। प्रेशर जब बहुत डाउन हो जाता है तो लिक्विड ऑटोमेटिक क्या आता है, वेपर फेज में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है। जैसे आप डिओड्रेंट को आप हिलाएंगे तो उसके अंदर लिक्विड फॉर्म में रहेगा, जैसे बाहर निकालेंगे वो क्या होगा, वेपराइज आपका हो जाएगा। तो प्रेशर कम होने पे क्या होता है, प्रेशर कम होने पे जो है लिक्विड जो है आसानी से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे अगर आप कहें पानी को अगर भाप में परिवर्तित करना, दो तरीके हैं। एक आप टेम्परेचर बढ़ाइए मतलब उसको उबालिए, एक प्रेशर कम कर दीजिए। प्रेशर कम करने पे भी द्रव गैस अवस्था में बदल जाता है और उष्मा देने पे भी द्रव गैस अवस्था में बदलता है। दो तरीके हैं। तीसरा, flow through a porous plug. कोई जैसे कोई हो ना, कोई सिलेंडर हो, बीच में क्या हो, जैसे मान लीजिए कोई सिलेंडर हो और बीच में क्या हो, पोरस प्लग लगा हो। पोरस प्लग का मतलब इसमें क्या, बहुत छोटे बहुत छोटे छोटे इसमें एक मान लीजिए बीच में एक मेम्ब्रेन लगा हो और उसमें बहुत छोटे छोटे क्या हो, छिद्र हो, तो इसी को बोला जाएगा पोरस प्लग। तो ये सब किसके एग्जाम्पल है, ये सब थ्रॉटलिंग प्रोसेस इस वाल इस दौरान होता है, तो थ्रॉटलिंग प्रोसेस के एक तरीके से एग्जाम्पल है। गणितीय रूप में इस दौरान होता क्या है, Q का मान जीरो होता है, W का मान जीरो होता है, मतलब कोई हीट ट्रांसफर नहीं होता है, कोई वर्क ट्रांसफर यहाँ से नहीं हो रहा है। Delta P total potential energy zero होती है फ्लूइड की, टोटल काइनेटिक एनर्जी भी क्या होती है, मतलब काइनेटिक एनर्जी में डेल्टा के मतलब काइनेटिक एनर्जी में कोई परिवर्तन नहीं होता है, आपका पोटेंशियल एनर्जी में कोई परिवर्तन नहीं होता है। और इस प्रक्रम में एच वन बराबर एच टू, यानी कि अगर हम लोग सेक्शन वन वन पे बात करें, अगर यहाँ पे एंथैल्पी का मान एच वन है और सेक्शन टू टू पे एंथैल्पी का मान एच टू है, तो इसके लिए होता क्या है, इसके लिए एच वन जो होता है एच टू के बराबर होता है। यानी कि सेक्शन वन वन पे जो टोटल एनर्जी का मान है और सेक्शन टू टू पे जो टोटल एनर्जी का मान है वो क्या होता है, वो एक तरीके से एक समान होता है। और इस प्रोसेस को इसी वजह से हम लोग क्या कहते हैं, आइसेंथैल्पिक प्रोसेस भी कहते हैं। इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, आइसेंथैल्पिक प्रोसेस भी कहते हैं। तो इस चैप्टर में आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा, isochoric process के बारे में पढ़ा। पहले सबसे पहले हमने entropy के बारे में बताया था, फिर हमने isochoric process के बारे में बताया, आइसोथर्मल बताया, रिवर्सिबल एडियाबैटिक आइसेंट्रॉपिक बताया, पॉलीट्रॉपिक बताया, फिर हमने प्रेशर आइसोबैरिक बताया। आइसोबैरिक जो है आइसोकोरिक आइसोकोरिक के बाद ही आइसोबैरिक पढ़ना था, लेकिन वो भूल गया था, मिस हो गया था। तो आइसोकोरिक हो गया, आइसोबैरिक हो गया, आइसोथर्मल हो गया, आइसेंट्रॉपिक हो गया, पॉलीट्रॉपिक हो गया। पॉलीट्रॉपिक के बाद।
आपका polytropic के बाद ये आपका हाइपरबोलिक प्रोसेस हो गया और जो है throttling process हो गया। इतने प्रोसेस आपके सिलेबस में दिए हुए थे, तो किसी से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम टाइम में। फिर पूरा एक मैराथन वीडियो भी आएगा, लेकिन अभी जो है हम लोग चैप्टर वाइज जो है चीज़ों को कवर करते हुए चलेंगे। तो ये चैप्टर थियरी के पॉइंट ऑफ व्यू से समाप्त हो जाता है, न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से चैप्टर भी बचा हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो हम लोग जो है इस चैप्टर का न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।